चलो दूसरा पार्ट बताओ, इसमें कहीं कहीं दिक्कत हो तो।
सर हीट फ्लो हम कैसे करवा रहे हैं इससे फर्क नहीं पड़ता?
इससे फर्क नहीं पड़ेगा, वो हीट ट्रांसफर टॉपिक पढ़ेंगे उसमें। हम तो ये मान रहे हैं पूरे सिस्टम का टेम्परेचर सेम है, हम ये एज्यूम कर रहे हैं, है ना।
अच्छा
वो हीट ट्रांसफर का क्या होगा वो अगले चैप्टर में आएगा। चलो ये कॉन्सेप्ट समझ में आया, आइसोट्रॉपिक एनिसोट्रॉपिक?
एनाइसोट्रोपिक माने नॉन होमोजेनियस मटेरियल ना, मतलब नॉन।
हाँ हाँ, जो अलग अलग डायरेक्शन में, अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग बिहेव कर रहा हूँ, ठीक है। चलो अगला, हाँ ये क्वेश्चन नंबर वन आ गया था, बैलगाड़ी में पहिया लगा लिया तुमने,
Yes sir.
Yes sir.
लगा दिया।
ठीक है। और इसमें एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आ गया था ना समझ में, ये वाला लेना है, ये समझ गए ना,
Yes sir.
क्योंकि टेंशन ऐसे डेवलप होगी और टेंशन बाय एरिया ये स्ट्रेस है, is equal to Y into strain alpha delta T, ठीक है। और ये नॉर्मल रिएक्शन का कॉन्सेप्ट आया था समझ में। अगर किसी के अंदर हम किसी को बाहर की तरफ नॉर्मल रिएक्शन लगाएँगे तो उसके अंदर टेंशन आएगी, खिंचाव डेवलप होगा। और ये क्या होता है, F radial by two pi is equal to tension, इससे नॉर्मल रिएक्शन जनरेट होगा। चलो अगला ये आ गया होगा शायद एनिसोट्रॉपिक में। हम्म, <clears throat> इन क्वेश्चन तीन में किसी में दिक्कत आई? पेंडुलम याद आ गया, कब लूज करता है कब गेन करता है? गेन करेगा अगर टाइम पीरियड डिक्रीज होगा, लूज करेगा टाइम पीरियड इंक्रीज होगा। ये टी नहीं टाइम पीरियड है। चलो आगे कुछ था, ये तो यही कैलकुलेशन चल रहा है, एक सेट और होना चाहिए क्वेश्चंस का। हम्म, ये कॉन्सेप्ट आया था समझ में, लिक्विड विक्विड में क्या करेंगे, क्योंकि फॉर लिक्विड अल्फा या बीटा का कोई मीनिंग नहीं है, सिर्फ गामा का मीनिंग है। तो अगर लिक्विड की हाइट निकालनी है तो आपने क्या किया, ये आ गया था क्वेश्चन समझ में,
Yes sir.
Yes.
तो हमें किसी दूसरे तरीके से हमें निकालना पड़ेगा, और वो दोनों पे डिपेंड कर गया। देखो गामा पे भी डिपेंड कर गया, अल्फा पे भी डिपेंड कर गया। और अगर गामा की वैल्यू टू अल्फा हो जाती इस क्वेश्चन में, तो ये लिक्विड की हाइट उतनी ही रहती हमेशा, ठीक है। हाँ इसी का हम्म, अगला क्वेश्चन सेट ऑफ क्वेश्चंस क्या है? हम्म, ये आ गया समझ में। अगला क्वेश्चन, डेंसिटी बराबर की,
यस सर।
खासकर ये कैलकुलेशन की बाइनोमियल कैसे यूज कर रहे हैं इसमें,
Yes sir.
तो इसमें पूरे में बाइनोमियल बाइनोमियल बहुत यूज होगा। शायद लास्ट क्वेश्चन था, है ना। हम्म, तो इसमें मैं टेक अवे पॉइंट्स ले लेता हूँ। पहला जो इंपॉर्टेंट डिस्कशन आया थर्मल स्ट्रेस, और थर्मल स्ट्रेस क्या था? Y times alpha delta T, ये आया था।
हाँ यस सर।
बस ये समझना है कि थर्मल स्ट्रेस कब आएगा, जब हम उसको बढ़ने नहीं देंगे। मतलब जैसे ये केस था और ये केस जिसमें ये फ्री था, अब हमने दोनों को हीट किया, इसका भी टेम्परेचर बढ़ाया, इसका भी टेम्परेचर बढ़ाया, तो इसकी लेंथ बढ़ गई, इसकी लेंथ उतनी ही रही। क्लियर? तो कायदे से जो इसकी लेंथ बढ़ी है delta L, left hand side भी डेल्टा एल बढ़नी चाहिए, लेकिन नहीं बढ़ी। इसका मतलब हम ऐसे सोच सकते हैं कि कोई एक्सटर्नल आ गया है जिसने उस लेंथ को रोक दिया है बढ़ने से। तो इसमें स्ट्रेस आ गया कितना, एफ बाई, और कितना बढ़ना चाहिए जो नहीं बढ़ा वो स्ट्रेन है। और ये जरा समझना, ये कंप्रेसिव स्ट्रेन है, ये कंप्रेसिव स्ट्रेस है, ये सोच पा रहे हो?
Yes sir.
Compressive word कि दरअसल ये बढ़ना चाहता है, हमने नहीं बढ़ने दिया, तो हमने दोनों तरफ से फोर्स लगा के इसको दबा दिया। तो आप ऐसे सोच सकते हो कि पहले ये बढ़ गया, फिर हमने एक फोर्स लगाया और इसको वापस से दबा दिया और इसको ये बना दिया, ऐसे सोच सकते हो। तो दरअसल हमने इस पे कंप्रेसिव फोर्स लगाया होगा, ठीक है।
जी सर।
जैसे ही हमें फोर्स हटाएँगे वो मतलब खाली एक्सपांड कर जाएगा।
जैसे ही, हाँ, जैसे ही तुम ये दीवार हटा दोगे ये एक्सपांड करके वापस इधर आ जाए। तो इसमें स्ट्रेस किस वाले पार्ट पे है? इस वाले पार्ट पे स्ट्रेस नहीं है। स्ट्रेस तो तब आएगी जब हम उसको बढ़ने नहीं देंगे, ठीक है। तो आ गया थर्मल स्ट्रेस समझ में, पहला पार्ट था। दूसरा पार्ट, ये आपको रिलेशन समझ में आना चाहिए, डेंसिटी कैसे बदल रही है, rho is equal to rho naught one minus <clears throat> क्या है,
Three gamma T.
Three.
Gamma delta T या थ्री अल्फा डेल्टा टी। तो वॉल्यूम की value V naught one plus gamma delta T. तो कोई भी चीज अगर इस पर डिपेंडेंट है तो हम इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एक मैं क्वेश्चन करके दिखा रहा हूं इसमें।
बस आपको ये समझना है कि आपको फॉर्मुलेज पर फोकस करना है कि एक्चुअली क्या था। जैसे ये एच, ये स्मॉल एच, अब मैं इनके वैल्यूज दे रहा हूं, इसका अल्फा, इसका गामा। अब पूछा होता relation between alpha and gamma such that H remains independent of temperature. तो देखो जब हीट करोगे तो बहुत सारी चीजें बदलेंगी, तो हमें ये चाहिए कि जो डेप्थ सबमर्ज्ड है वो इंडिपेंडेंट रहे। तो जरा सोचो क्या क्या बदलेगा। एच बदलेगा, सिग्मा बदलेगा, रो बदलेगा। एच डैश कितना हो जाएगा बता सकते हो? H dash equal to
H into one plus alpha
alpha delta T, Sigma dash
Delta T.
Sigma one minus delta T.
Sigma one plus
one minus रे,
one minus
हाँ हाँ sorry sorry.
Rho dash equal to rho,
One
one minus
One minus
minus
बोलो
gamma delta T.
rho
नहीं गामा डेल्टा टी हाँ।
लिक्विड है ना,
हाँ।
तो ये इनके ऑन इंक्रीजिंग टेम्परेचर इनकी वैल्यू है। तो अगर मुझे एच डैश निकालना है तो एच डैश हाइट को रेशो में बांट दो। याद आया कुछ,
हाँ सर लीनियर वेरिएशन था कुछ।
है ना? याद करो कि कितना सबमर्ज्ड होगा जो डेंसिटी का रेशो होगा, टोटल हाइट इंटू डेंसिटी का रेशो, यही होता था फ्लूइड में।
Yes sir.
Yes sir.
तो बस हमें अगर वैल्यू निकालनी है तो हमें इनकी वैल्यू छापनी पड़ेगी। एच की value H one plus alpha delta T, sigma की value,
sigma one minus three alpha.
सबकी वैल्यू छाप दो, sigma one minus three alpha delta T, नीचे रो की value one minus gamma delta T, और इसी को अगर कंबाइन करूं तो एच सिग्मा बाय रो नीचे बना, अंदर क्या बना, one plus gamma minus two alpha.
Gamma delta T. Alpha.
सोच पाए ये?
Yes sir.
One minus gamma ऊपर जाएगा, वन प्लस गामा हो जाएगा।
Hmm.
और यहां पे वैल्यूज क्या लिखी थी, वन प्लस अल्फा, और one plus alpha delta T और one minus two alpha three alpha delta T, one minus two alpha delta T बनेगा। कंबाइन करोगे यही आएगा,
Yes sir.
आया? तो ये दरअसल ये हमारी ओरिजिनल एच लिखी थी, इसको one plus alpha equivalent delta T से कंपेयर कर लूं तो अगर एच का अल्फा इक्विवेलेंट पूछा होता तो ये गामा माइनस टू अल्फा आता,
Yes sir.
और अगर इसको जीरो कर दिया जाए तो answer मिल गया।
Gamma
आंसर क्या है? Gamma equal to two alpha.
Two alpha.
Fan कैसे चल रहा है यार ये? Gamma equal to two alpha. आ गया क्वेश्चन समझ में? तो जितने भी वैल्यूज हैं उनका फॉर्मूला लिखो। मेन कॉन्सेप्ट इसमें क्या था कि हमने स्मॉल एच की डिपेंडेंसी लिख दी ये, और सबकी वैल्यू छाप दी, तो अपने आप स्मॉल एच की नई वैल्यू मिल गई, तो अल्फा इक्विवेलेंट मिल जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लो, अपडेट कर लेना नोट्स में।
सर अगर हमें ये पता नहीं होती डिपेंडेंसी तो नहीं कर पाते इसको।
अरे फॉर्मूला तो पता होनी चाहिए ना, कैसे निकाल लोगे? एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव की तरह है कि ए का रेट ऑफ चेंज पता है, बी का पता है, सी का पता है, डी का निकालना है, और डी का रिलेशन ए बी सी में पता है, तो डिफ्रेंशिएट करके निकालते।
हाँ सही है।
वैसे ही इसमें रिलेशन लिखो, यहाँ डिफ्रेंशिएट ना करके हम सीधे वैल्यू छाप दे रहे हैं। आप लॉग लेके डिफ्रेंशिएट भी कर सकते थे, D H by H, D H by H, समझ गए ना,
हम्म।
तो भी आंसर मिल जाता। स्क्रीनशॉट लो, नोट्स में छाप लेना। छाप लिया, ले लिया।
Yes sir.
Yes sir.
ये और भी जगह हम यूज कर सकते हैं। जैसे सोचो एक डिस्क है जो रोटेट कर रही होती ओमेगा नॉट से, है ना। If temperature is raised by delta T, find new omega. और इसमें दिया होता अल्फा टू इंटू टेन पे minus three minus four omega naught दस radian per second, delta T कुछ तीस डिग्री सेल्सियस, है ना। तो अब जरा सोचो ये क्वेश्चन में ऐसा होगा क्यों, ओमेगा बदलेगा क्यों? पहला क्वेश्चन तो यही है, टेम्परेचर बढ़ाने पे ओमेगा क्यों बदलेगा?
रेडियस चेंज होगी।
तो रेडियस चेंज होगी, उससे क्या बदलेगा?
Moment of moment moment of
moment of inertia बढ़ेगा, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ेगा तो ओमेगा
moment of inertia
कम हो।
कम होगा।
कम होगा।
तो ये कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम ही है।
हाँ सर।
तो कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम क्या कह रहा है ये कि I omega equal to constant लिख सकते हैं। तो इसे लिख सकता हूं D I by I plus D omega by omega equal to zero. तो D omega by omega is equal to minus D I by I is equal to minus two D R by R. बताओ ये कैसे लिखा?
एम आर स्क्वायर आता है ना सर तो आर स्क्वायर
हाँ।
कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा half M R square,
का टू
Half M R
तो D I by I, half का derivative zero, M का derivative zero, two delta R by R, क्योंकि ना मास बदलेगा ना हाफ बदलेगा।
twice of
और इसी को minus two alpha delta T लिख सकता हूं,
हाँ।
और इसी को अगर छापूं तो कितना बन गया, दो और दो चार, एक सौ बीस इंटू टेन पे माइनस थ्री। आया समझ में? वैल्यू छापो, तीस अल्फा साठ इंटू दो, एक सौ बीस इंटू टेन पे माइनस थ्री आया।
हाँ।
हाँ सर।
ये फ्रैक्शनल चेंज है, तो परसेंटेज चेंज अगर पूछा होता तो सौ मल्टीप्लाई कर दूं, तो माइनस,
Minus one twenty into ten to the power minus
हाँ तो वन ट्वेंटी इंटू टेन पे माइनस वन, बारह परसेंट बहुत बड़ा चेंज
बारह।
आया।
yes.
सर वो सर वो ट्वेल्व इंटू टेन पे माइनस थ्री नहीं बने?
तो फाइनल ओमेगा की क्या ट्वेल्व इंटू टेन पे माइनस थ्री था, हाँ इसलिए ये बड़ा लग रहा है। ओके, मैंने जीरो उधर भी भेज दिया इधर भी भेज दिया, अब ठीक है वन पॉइंट टू परसेंट, इसलिए वो बड़ा लग रहा था। तो फाइनल ओमेगा की वैल्यू अगर पूछी होती तो हम d omega by omega is equal to twelve into ten पे माइनस थ्री, तो डी ओमेगा की वैल्यू ओमेगा ट्रांसफर कर दो उधर, तो ट्वेल्व इंटू टेन पे minus three into दस आया माइनस पॉइंट वन टू।
Minus twelve into ten to the power minus two.
तो फाइनल ओमेगा पूछा है
सब्ट्रैक्ट
तो छाप दो, तो nine point eight eight radian per second. चलो आया समझ में?
Yes sir.
सिंपल पेंडुलम की तरह ही उसमें टाइम पीरियड निकाला था, इसमें ये कुछ। तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, रिलेशन लिखो, अब या उसमें डायरेक्ट छाप दो या बाइनोमियल लगा दो या डिफरेंशिएट कर दो। स्क्रीनशॉट लो,
सर आई और ओमेगा डायरेक्ट कैसे छापते?
छाप रहा हूं, ये स्क्रीनशॉट ले लिया।
Yes sir.
हाँ सर।
दूसरे तरीके से करते तो I omega is equal to I dash omega dash, यही लिखते।
हाँ।
Half M R square omega equal to half M R square omega लिख सकते हैं, लेकिन एम डैश तो एम ही है, यही बनता। हाफ एम, हाफ एम काट दूं, R square omega is equal to R dash square omega dash, और आर डैश की value R one plus alpha delta T whole square लिख सकता हूं,
हाँ सर।
और ये आर स्क्वायर ओमेगा, ओमेगा पे स्क्वायर कहाँ क्यों लगा रहा हूं, तो ओमेगा डैश की वैल्यू कितनी आई, ये समझ में आया? डायरेक्ट लिख दिया मैंने।
यस सर बायनोमियल
नीचे आता और ऊपर जाके प्लस में चला जाता, माइनस में चला जाता। लिख देता हूँ दो स्टेप जिनको दिक्कत आई हो। Whole square alpha delta T चूंकि वन के मुकाबले काफी छोटा है। और अब समझ में आ रहा है नया ओमेगा ये है,
हम्म।
इसी से अल्फा इक्विवेलेंट की वैल्यू माइनस टू अल्फा, और फ्रैक्शनल चेंज अगर पूछा है डेल्टा ओमेगा बाय ओमेगा तो कितना बना? Two alpha delta T. Clear?
Yes sir.
तो ऐसे भी कर सकते हो, ये हमेशा काम करेगा, या फिर आप डिफ्रेंशिएट कर दो उससे काम चल जाएगा। बेसिक थर्मल एक्सपांशन में सिर्फ यही समझना है कि आपको वैल्यूज पता है चेंज होते हुए, बाकी आप कुछ भी निकाल सकते हो, कुछ भी। जैसे इवन क्वेश्चन अगर ऐसा होता, इस रॉड का अल्फा है, इस रॉड का बीटा है, ये लेंथ एल है या टू एल है, ये लेंथ एल है, है ना। ये वाला एंगल अगर मान लो थीटा था, तो अब हमसे पूछा होता, ये दो रॉड्स हैं ना, तो अब पूछा होता अभी थीटा कितना है, tan inverse two, tan inverse one by two.
One by two हाँ सर।
अभी एरिया कितना है, एल स्क्वायर। अभी हाइपोटेनियस कितना है, रूट फाइव एल। यार है समझ में?
हाँ Sir.
Yes sir.
Yes sir.
लेकिन अगर मैं हीट करूंगा तो ये तीनों चीजें बदल जाएंगी।
हाँ।
बात आई समझ में?
हम्म।
और अब हमें निकालना है कि तीनों चीजें क्या बदलेंगी, तो हम सिंपली क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, बिल्कुल डिफरेंशिएशन वाले क्वेश्चन की तरह सोचो। ये बदल रहा है, ये बदल रहा है, ये बदल रहा है, ये सब बदल रहा है, तो
हाँ सर।
यस सर, अलग अलग रेट से।
एरिया लिखते हाफ एक्स वाई लिखते,
हाँ।
Yes sir.
हाँ सर।
हाइपोटेनियस लिखते x square plus y square का अंडर रूट, थीटा लिखते tan inverse y by x लिखते।
Y Y
X. Yes sir.
अब इनकी हम वैल्यू छापते तो ये बनती हाफ ऑफ, अब x की वैल्यू है two L one plus alpha delta theta है,
यस।
Yes sir.
और y की Value है L one plus beta delta theta, लिख सकते हैं।
Yes sir.
और इसमें छाप दिया डेल्टा थीटा ही डेल्टा टेम्परेचर है, वो डेल्टा टी है, ठीक है। और ये बना L one plus beta delta T, और छापो ये क्या बना, L square one plus alpha plus beta delta T, मिल गया।
Delta T. Yes sir.
अब हाइट एच लिखते, अब जब सॉरी ये एच हाइपोटेनियस लिखते, तो अब ये आप डायरेक्ट ही छापना अगर पसंद कर रहे हैं तो छाप दो, घबराओ मत। L square one plus alpha delta theta whole square, एक वैल्यू। दूसरी वैल्यू क्या है? Two L one plus beta delta T whole square, छाप सकते हैं।
Two L into हाँ सर।
अब इसमें L square two L square अलग करो, फाइव एल स्क्वायर बना
हम्म।
plus L square two alpha delta T, पता नहीं ये समझ में आया कि नहीं, क्या लिख रहा हूं, plus four
अलग होगा।
हाँ sir.
L square
Two beta delta.
two beta delta T,
Sir beta के साथ एल है।
कोएफिशिएंट अलग होगा।
यही होगा।
सर टू एल, वो टू एल और एल बदल दिया आपने।
कैसे? ओके, एल और टू एल उल्टे हो गए उत्तरी, ये तो गंभीर नुकसान हो गया कंपनी को, बहुत बड़ा नुकसान। तो यहाँ जगह बना लेता हूँ, ठीक है। तो एच की वैल्यू लिखते हैं हम under root x square plus y square का अंडर रूट। अब एक्स की वैल्यू छापते तो two L one plus alpha delta T whole square लिखते, L one plus beta delta T whole square लिखते।
Yes sir.
इसी को हम खोल दें तो four L square one plus alpha delta T two alpha delta T plus L square one plus two beta delta T. ये समझ में आया क्या हुआ?
Yes sir.
ये टू अल्फा और टू बीटा कैसे बन गए?
हम्म।
क्योंकि one plus alpha delta T का होल स्क्वायर था, उसको टू बाहर निकाल दिया। अब फोर एल स्क्वायर और L square five L square बना, प्लस चार और दो eight L square alpha plus two L square beta delta T. Five L square बाहर निकाल दो, root five L under root को अंदर छोड़ दो, वन प्लस एल स्क्वायर कटा eight alpha two beta by five delta T. ये अंडर रूट का कुछ कर लें, four alpha plus beta by five delta T. ये समझ में आया अंडर रूट का क्या किया?
हाँ sir, one by two multi.
Yes sir, one by two अंदर।
one by two करके बाहर निकाल दिया। अब जरा सोचो ये हाइपोटेनियस क्या बना? ये हाइपोटेनियस की इनिशियल वैल्यू है
हम्म।
और ये one plus alpha equivalent delta T है।
है?
Yes sir.
अब सोचो अल्फा और बीटा अगर बराबर होते तो सीधे आंसर अल्फा आना चाहिए था,
Yes sir.
Yes sir.
तो ये Isotropic हो जाता हर डायरेक्शन में एक साथ, तो आंसर हर लीनियर लेंथ अल्फा आती। तो अल्फा और बीटा बराबर रखो,
One.
आ रहा है
हाँ।
Yes sir.
Alpha और बीटा इक्वल रखने पे, इसका मतलब हमने सही सॉल्व किया।
Hmm.
तो बस ये कॉन्फिडेंस रखो कि कुछ भी हो वैल्यू छापोगे बाइनोमियल में लगाओगे तो everything will be converted to this form. ठीक है,
Yes sir.
होना ही है कन्वर्ट हर हाल में इसको।
सर यहाँ पर हम बाइनोमियल इसलिए लगा पा रहे हैं क्योंकि अल्फा बीटा स्मॉल है या फिर change in temperature.
हमेशा alpha delta T, Alpha delta T small है, very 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 much less than one. Alpha ten पे माइनस फाइव का ऑर्डर का है,
हाँ।
डेल्टा टी सौ पचास होगा तो भी टेन पे माइनस थ्री होगा।
ठीक है।
पक्का आया समझ में क्या हुआ? तो चाहो तो ले लो स्क्रीनशॉट। <clears throat> बस मैं ये बताना चाह रहा हूं कि कुछ भी पूछा जाए ऐसे वेरिएबल के टर्म में छाप दो और वैल्यू छाप दो, अपने आप कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ, अब इसमें इतना हो गया तो लास्ट और बता ही देता हूँ। एल बीटा अल्फा ये था। अब हमसे कहा ये थीटा भी बदलेगा और टेन थीटा की वैल्यू तो हमने वेरिएबल के टर्म में लिखा, ये एक्स है ये वाई है, tan theta y by x है, तो थीटा की value tan inverse y by x है, वाई बाय एक्स। वाई की वैल्यू कितनी है? L one plus beta delta T. X की वैल्यू कितनी है? इसको सिंप्लीफाई किया तो ये tan inverse one by two बना, plus one by two common लो, और ये one plus beta minus alpha delta T बना।
Yes sir.
इसी को tan inverse one by two plus beta minus alpha by two delta T, ये थीटा आया आया।
Yes sir.
अब इसमें बाइनोमियल नहीं लग सकती क्योंकि बाइनोमियल तभी लगती है जब फंक्शन एल्जेब्रिक होते हैं, ये तो कुछ तो भी हो गया। तो यहां फिर ब्रह्मास्त्र लगेगा। कुछ याद आया?
Yes sir.
क्योंकि ये तो हर जगह लगेगा ना। तो tan inverse one by two plus something लिखा है, तो इसे क्या लिख सकता हूं? Tan inverse one by two plus tan inverse x का derivative.
One one plus
one by one.
कुछ आया समझ में? और ये इत्तेफाक नहीं, tan inverse one by two theta initial है, प्लस ये कितना बना? Four by five,
four by five.
Two by मतलब टू से डिवाइड किया तो टू बाय फाइव।
आया? तो डेल्टा टी ज़ीरो रखने पे थीटा डैश थीटा बनना भी चाहिए। और एक खास बात देखो, बीटा और अल्फ़ा अगर बराबर होते तो एंगल बदलते नहीं।
हाँ सर।
हाँ सर चेंज बराबर है।
अगर बीटा और अल्फ़ा बराबर होते तो ज्योमेट्री सिमिलर फिगर ही एक्सपांड हो जाते, एंगल तो बदलते नहीं कहीं।
हाँ।
Yes sir.
तो ये बात अपने आप सही आ रही है कि अल्फ़ा और बीटा बराबर रखने पे एंगल कांस्टेंट रहेगा।
सर ये one upon one plus one by two का स्क्वायर कैसे आया?
एफ़ डैश एक्स की वैल्यू क्या होती है टेन इनवर्स एक्स में?
डेरिवेटिव कर दिया।
One
अच्छा टेन ठीक है। हम्म।
ये लिख रहा हूँ, ये टेन इनवर्स, ठीक। तो वर्स्ट केस, अब चूँकि फिजिक्स है तो ऐसे तो नहीं आएँगे, लेकिन इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि कुछ भी आए हम कर ही देंगे। या तो बाइनोमियल लगेगी या डेरिवेटिव लगेगी।
सर ये ब्रह्मास्त्र बताएँगे हम कैसे लगा सकते हैं? याद नहीं आ रहा।
अरे मैथ्स में पूरा तुम्हारा डिफरेंशियल हो गया, तुम क्या कर रहे हो?
याद ही नहीं आ रहा अभी। या तो करके देखना पड़ेगा खुद से तो याद हो जाएगा।
अरे यार डेरिवेटिव का फर्स्ट प्रिंसिपल लिखा है, इसको रीअरेंज करो। ये डेरिवेटिव की डेफिनेशन है,
हाँ यही है।
यही नीचे लिखा है।
हाँ एक F x plus D x minus x हाँ यही लिखा है। यही लिखा है आगे।
अरे यार ये बताओ डिफरेंशिएशन में क्या किया तुमने? जैसे लॉग ऑफ 2.03 की वैल्यू चाहिए, बताओ कितनी है?
अब उतना मुझे नहीं आ गया अब तो आ गया।
ये चाहिए थी। अब लॉग 2 की वैल्यू तो हमें पता है 0.693 होता है।
Log two
अब 2.03 की वैल्यू पूछिए तो हम इसको क्या लिख रहे हैं, log 2 plus 0.03।
log two plus derivative of log point six
तो ये x, ये dx, और इसका आंसर आएगा log x plus derivative one by x into d x.
d x
ये फील करें
yes sir.
हाँ।
तो मैंने ये लिखा log x plus dx can be written as initial value plus उस समय पे इसका rate of change into dx।
D x ठीक है।
इसके आगे भी सीरीज बनती थी ना, आपने पूरी सीरीज लिखी।
लेकिन उसका मीनिंग नहीं है, उसका बना सकते हैं, बिल्कुल बनेगी। तो डबल डेरिवेटिव लो, dx का होल स्क्वायर आ जाएगा।
हाँ सर।
इन जनरल वो डेफिनेशन ये थी, सॉरी ये सर ने बताई है, तुम भूल गए हो।
हाँ बताई थी पर भूल गया था।
हाँ सर, आपने आपने भी पूरी सीरीज लिखी।
अब बताता हूँ, ये आई थी लिमिट्स में,
आई।
Yes sir.
तो मैं यही तो कर रहा हूँ, शुरू के दो टर्म लिख रहा हूँ।
आ गया समझ में?
हाँ सर अब याद आ गया।
अब याद आया?
Yes sir.
तो मैं वही कर रहा हूँ, ठीक है। वो जैसे यहाँ काम आता है, जैसे two to the power three point zero two लिखा है। अब two to the power three तो हमें पता है, थ्री पॉइंट जीरो टू ये तो समझ में आ रहा है two to the power three से बड़ा होगा। कितना बड़ा होगा? तो two to the power x का डेरिवेटिव करो, कितना आएगा?
Two power x log two.
तो two to the power three log two into d x. अब समझ में आया?
Yes sir.
और प्रिसाइज करना है तो फिर अगला डेरिवेटिव करो, ये वैल्यू छापो। ठीक, तो कुछ और नहीं, ये पूरा टॉपिक यही था, ये वाली चीज। और ये वन प्लस एक्स पे n approx one plus n x है, ये भी यही चीज है। इसका डेरिवेटिव करके वन छापो, one plus x to the power n का डेरिवेटिव करो और जीरो छाप दो,
अच्छा ये तो पूरा बाइनोमियल एक्सपेंशन ही
वही आएगा सर।
यही है।
था।
तो बाइनोमियल एक्सपांशन भी यही है, डबल डेरिवेटिव करके छापो।
यस।
हाँ सर मतलब मैं वही कह रहा था, ये तो पूरी सीरीज ही पड़ी थी।
मैं बस ये कह रहा हूँ कि ये चीज और ये चीज सेम है, इसका ही स्पेशल केस बाइनोमियल है। सोचो इसका डबल डेरिवेटिव करते तो ऐसे ही बनता, एक बार एन बाहर आता, एक बार एन माइनस वन बाहर आता, ठीक है।
हाँ सर। हाँ सर।
तो याद रखना। चलो बाकी इसमें कोई दिक्कत तो नहीं क्लास में? कैलोरीमेट्री की शीट निकालें, कैलोरीमेट्री मिल जाओ, कैलोरीमेट्री मैंने पीडीएफ शेयर की थी ये।